Welcome ji, let's start. आज एक Share जो ज़बरदस्त तेज भाग रहा था, पूरा Market में क्रैश था, स्टिल ये Share आज आपको two point six six percent का अप दिया और मॉर्निंग से ही ग्रीन में ही रहा और ट्रेड क्लोज होते समय भी ये ऊपर अपने अप डायरेक्शन में क्लोज हुआ है। और अगर हम बात करते हैं इसकी एक साल की परफॉर्मेंस की, तो इस कंपनी ने आपको आपके पैसे को डेढ़ गुना कर दिया है, एक सौ पैंतालीस परसेंट का returns just last one year में। आप देख सकते हो कंटिन्यूअस अप डायरेक्शन के ऊपर ये ट्रेड किए जा रहा है, ट्रेड किए जा रहा है, राइट। अगर हम इसकी बात कर इसको कंपेयर करें इसके सेक्टर से और इसके Sensex से, तो एक साल में Sensex ने आपको रिटर्न दिए इक्यावन परसेंट, सेक्टर ने दिए एक सौ अट्ठाईस परसेंट और इसने दिए एक सौ छियालीस परसेंट रिटर्न। सो आप समझ सकते हो ये स्टॉक्स Sensex को भी बीट कर रहा है, ये स्टॉक्स अपने सेक्टर को भी बीट कर रहा है और ये ज़बरदस्त रिटर्न्स आपको पिछले एक साल में इसने दे दिया। वन डे में थ्री परसेंट, वन मंथ में fifty percent, till wide year date में इलेवन एटी वन परसेंट और एक साल में एक सौ छियालीस परसेंट का रिटर्न्स। सो अगर आप इसकी बात करो इसके Financial नंबर की, आप इनका रेवेन्यू देखो दो हज़ार सत्रह में two hundred thirteen thousand crore, then two hundred twenty eight thousand crore, then two fifty three crore, two sixty nine thousand crore, two seventy nine thousand crore. So revenue consistent एक लेवल में ग्रोथ बढ़ोतरी के साइड में चल रहा है। अगर हम इसके नेट प्रॉफिट की बात करें, देखिए इसका प्रॉफिट दो हज़ार सत्रह में निगेटिव था और निगेटिव हो गया, लेकिन दो हज़ार उन्नीस में two thousand six hundred crore, then double twelve thousand crore, then double twenty two thousand crore. तो आप नेट प्रॉफिट इसका सोच सकते हैं क्या ज़बरदस्त तरीके से पिछले दो तीन साल में बढ़ा हुआ है। अगर आप बात करते हो तो इस कंपनी है, सभी को पता है, State Bank of India S B I India की अगर किसी पी एस यू बैंक में आपको Investment करना है तो one and only bank S B I. और एक साल में इसने बम्पर रिटर्न एक सौ छियालीस परसेंट के Share होल्डर को दे चुका है और एक लार्ज कैप का स्टॉक्स है। अब गुड, बहुत बढ़िया बात यह है कि आज की डेट में ये स्टॉक्स अपने इंट्रिंसिक वैल्यू से भी कम पे ट्रेड कर रहा है और ये आज के डेट में भी ओवरबॉट जोन पे नहीं है। मीन्स कि आपको डेढ़ सौ परसेंट का return still not in overbought zone.
राइट। अगर आप बात करते हो इनके कंपनी की तरफ से, मैनेजमेंट की तरफ से, तो कोई no red flag with this company. और ये आप देखो सेक्टर का पी है आपको उनतीस पे और ये मिल रहा है आपको उन्नीस के पी पे, तो सेक्टर के पी से भी एक कम पे मिल रहा है, इसकी वजह से इसका इंट्रिंसिक वैल्यू भी लेस देन इस करंट प्राइस है। तो आप एक वैल्यू बाइंग स्टॉक्स अगर आप वन मोर ईयर के लिए टारगेट कर सकते हो, आने वाले टू थ्री मंथ में ये आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न दे सकता है। हैवी हैविंग इस समय इसमें मोमेंटम है इसके Stock प्राइस के अप जाने में। सो अगर आप बात करते हो इसके अबाउट this company, सो आपको पता है इसमें SBI के बारे में किसी को बताने की जरूरत नहीं है। SBI क्या है पहले, Indian multinational public sector bank. तो अगर पीएसयू बैंक में और एक मल्टीनेशनल में इसकी मल्टीनेशनल में इसकी इस कंपनी का SBI का प्रेजेंस इंडिया कंट्री में तो हर जगह है, अक्रॉस the country भी अवेलेबल है, राइट। और ये तैंतालीस largest bank in the world, पूरे वर्ल्ड में बात करें तो तैंतालीस लार्जेस्ट बैंक है और two hundred twenty first rank in Fortune five hundred global company. तो Fortune five hundred की जो कंपनी होती है उनमें two hundred twenty one position पे SBI आती है। और बात कर सकते हो ये वर्ल्ड लार्जेस्ट कॉरपोरेशन थी इन टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी में, राइट। और इस बैंक की बात करो तो ये आज के डेट में तेईस परसेंट Market Share आप इसी के पास है, राइट। अगर आप चेक करो इसके fifth largest employer in the country, India में जो फिफ्थ लार्जेस्ट एम्प्लॉयर है वो SBI के पास है, more than two hundred fifteen thousand employee. तो आप SBI के बारे में बता रहे, अगर कोई भी आप चाहते हो कि एक पब्लिक सेक्टर बैंक में कोई Investment करना, तो आंख बंद करके आप SBI के ऊपर जा सकते हो। इतना बड़ा बैंक है कि आप इसको आंख बंद करके बिलीव कर सकते हो। जस्ट लाइक our country का बैकबोन the bank है ना, वो SBI है। सो, अगर हम बात करते हैं कि ये अपने इंट्रिंसिक वैल्यू में और देखोगे तो आज के डेट में देखोगे ये ये इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू इस समय आपको नियर अबाउट फाइव हंड्रेड के पास है और ये ट्रेड कर रहा है उस इंट्रिंसिक वैल्यू से भी नीचे के ऊपर, फेस वैल्यू से ऊपर है, इंट्रिंसिक वैल्यू के नीचे है। सो, ये स्टॉक्स very trading less than is intrinsic value, book value and market price की। तो आप चेक करोगे Market प्राइस इसके इंट्रिंसिक वैल्यू से लो है, तो ये एक तरह का काफ़ी गुड डिसीजन होगा वैल्यू बाइंग के लिए। सो, आप इस समय पिछले एक दो वीक से भी देख रहे हो इसकी स्टॉक्स में कंटिन्यूअस तेज़ी बनी है और ह्यूज वॉल्यूम के साथ बनी है। तो पॉसिबिलिटी ये बन रहा है कि इसमें आप शॉर्टर पीरियड ऑफ टाइम के लिए one month, two month, three month के लिए गुड रिटर्न्स इससे ज़रूर ज़रूर आप निकाल सकते हो। आप अगर आप एक Investment पर्सपेक्टिव से किसी बैंक में Investment करना चाहते हो और पी एस यू में आप इंटरेस्ट रखते हो तो ये bank is the only one, S B I bank. अगर पी एस यू बैंक के अलावा अदर बैंक में कोई ऑप्शन नहीं, अगर आपको करना है तो आप फिर प्राइवेट बैंक में H D F C bank में चले जाओ, आई सी आई सी आई में चले जाओ, कोटक महिंद्रा में चले जाओ, but in the case of P S U bank this is the only one, S B I bank. और ये पिछले वन ईयर में आप एक सौ छियालीस परसेंट का रिटर्न दे चुका है, ट्रेमेंडस रिटर्न्स। आप इसके प्रॉफिट को देखें, आप इसके सेल्स को देखें, रेवेन्यू को देखें। सो फ्रॉम this note आप इस P S U bank S B I को आप कंसीडर कर सकते हो एक शॉर्ट टर्म्स गोल अचीव करने के लिए। और आंख बंद करके इसके मैंने फ्यूचर के ऊपर तो आज this country में, अपनी कंट्री में S B I के ऊपर तो सब लोग बिलीव कर सकते हैं। S B I kind of backbone of our Indian bank finance systems. So क्यों नहीं, जब गवर्नमेंट आप इसके ऊपर बिलीव कर सकते हो तो इसके Share Market पे भी, Share Market देखो पिछले एक साल में इसमें कितना अच्छा रिटर्न दिया है। तो श्योरली आप एक पी एस यू बैंक में एक good and good option S B I bank for the investment. Thank you for watching this video.